क्या आप भी Punjab National Bank personal loan लेना चाहते हो लेकिन PNB personal loan के लिए एलिजिबल नहीं हो पा रहे हो, या फिर PNB personal loan online apply कैसे करना है उसका प्रोसेस आपको नहीं पता? यकीन मानिए ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि एक तो हम प्रोसेस बाय प्रोसेस आपसे PNB personal loan online apply करवा देंगे, जिसमें आपका Eligibility क्राइटेरिया, आप एलिजिबल कैसे हो सकते हो वो हम देखेंगे, हम पे छोड़ दो, ठीक है जी। इसके अलावा इसका पूरा डिटेल भी आपको बताएंगे, क्योंकि अगर आप PNB personal loan ले रहे हो तो इसका पूरा डिटेल भी आपको पता होना चाहिए कि इसका Features क्या क्या है, इसका बेनिफिट क्या क्या है, Eligibility क्राइटेरिया क्या क्या है, अभी का लेटेस्ट रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या चल रहा है 2024 का, ठीक है। इसके अलावा इसका एक्स्ट्रा Charges क्या क्या लग रहा है, और उन सब के अलावा ईएमआई कैलकुलेटर से भी हम लोग समझेंगे आपके मंथली ईएमआई को, यानी कि आपका मंथली ईएमआई कितना आता है और रेट ऑफ इंटरेस्ट आपके ऊपर कितना चार्ज किया जाएगा। कहने का मतलब कि PNB personal loan से रिलेटेड सब कुछ जानेंगे इसी एक वीडियो में। तो ऐसे और उपयोगी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए वीडियो शुरू करते हैं। वैसे अगर आप loan कहीं भी लेते हो, ये जरूरी नहीं कि पंजाब नेशनल बैंक का ही मैं बता रहा हूं, अगर आप loan कहीं भी लेते हो, ठीक है जी, तो आप एक चीज जरूर देख लेना कि वो फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट है या फिर फ्लोटिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट है। यानी कि अगर आरबीआई का रेपो रेट बढ़ता घटता है तो उसका भी रेट बढ़ेगा या घटेगा, या फिर आपका फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट है, आरबीआई के रेट घटने से या बढ़ने से आपके रेट ऑफ इंटरेस्ट में कोई फर्क नहीं पड़ता, ये आप जरूर चेक कर लेना, ठीक है जी। वैसे पंजाब नेशनल बैंक दोनों ही रेट ऑफ इंटरेस्ट कस्टमर्स को ऑफर करती है, फ्लोटिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट भी, यानी कि अगर उसका रेपो रेट बढ़ता है आरबीआई का तो इसका भी रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ेगा, अगर उसका घटता है रेपो रेट तो इसका भी रेट घटेगा। और फिक्स रेट भी आपको, यानी अगर आप लेना चाहो तो कस्टमर्स को Punjab National Bank personal loan पे फिक्स रेट भी प्रोवाइड करती है, ठीक है। ये एक चीज आप जरूर चेक कर लेना। वैसे अब अगर हम लोग Eligibility क्राइटेरिया की बात करें कि ठीक है आप loan के लिए लेने जाते हो, loan अप्लाई करने जाते हो, तो उसके लिए क्या-क्या Eligibility क्राइटेरिया होना चाहिए, क्यों लोग एलिजिबल नहीं हो पाते हैं, आखिर क्यों सारे का फॉर्म कैंसिल हो जाता है। देखो सबसे पहले मैं एक चीज बताऊं, सबसे पहले मैं आपको बताता हूं ना, पहले पहले दो क्राइटेरिया है जो कि साइड से आपको ध्यान में रखना ही होगा। सबसे पहले कि कोई भी loan आपका डिफॉल्ट नहीं होना चाहिए बीते 6 से 8 महीने तक, यानी पहले 6 से 8 महीने, बीते 6 से 8 महीने तक आपका कोई भी loan डिफॉल्ट नहीं होना चाहिए, या क्रेडिट कार्ड कोई, कोई, कोई भी पेमेंट बाउंस नहीं होना चाहिए, ठीक है, आपके नाम का। इसके अलावा आप पिछले 1-2 महीने में, कई कई सारे लोग होते हैं ना, पिछले 2-3 महीने में कई सारे क्रेडिट कार्ड या loan के लिए अप्लाई कर देते हैं और फिर सोचते हैं कि हमें यहां से भी अप्लाई कर दूं और यहां से भी loan मिल जाएगा। ऐसा नहीं होता है। आपको 3 महीने में एक बार क्रेडिट कार्ड और एक बार loan ही अप्लाई करना है। ये, ये थोड़ा सा नॉर्म्स होता है, ठीक है। इस पे अगर आप नहीं चलोगे ना तो आपका क्राइटेरिया कितना भी सही होगा, आपका इतना, आपका इनकम भी अच्छा होगा, लेकिन फिर भी आपको बहुत सारे अच्छे अच्छे बैंक loan देने को तैयार नहीं होगा।
या ये नॉर्म्स है। इसके बाद अब हम लोग Eligibility क्राइटेरिया को डिस्कस करते हैं कि क्या-क्या क्राइटेरिया आपका होना चाहिए। देखो अब जैसे कि यहाँ एक चीज सबसे पहले आप डिसाइड कर लेना कि आपको किस-किस कैटेगरी का personal loan चाहिए, क्योंकि यहाँ भी आपको अलग-अलग कैटेगरी का personal loan मिलेगा। आप अलग तरह के एम्प्लॉय हो तो अलग तरह का personal loan मिलेगा। इसी तरह के अलग-अलग कैटेगरी रखे गए हैं अलग-अलग एम्प्लॉय के लिए। अब जैसे कि आप देख सकते हो कि एलआईसी एम्प्लॉय के लिए अलग तरह का कैटेगरी है जो यहाँ आपको दिख रहा है ना, ये, ये जो loan है ये एलआईसी एम्प्लॉय को मिलेगा, जिसका कि Eligibility क्राइटेरिया थोड़ा सा चेंज होगा, ठीक है। अब यहाँ आप देख सकते हो ये जो personal loan है ये जनरल सभी पब्लिक को मिलेगा। इसके नीचे ये personal loan है ये कैटेगरी वाला, ये सिर्फ डॉक्टर्स को मिलेगा। PNB personal loan scheme for doctors यानी कि प्रोफेशनल लोगों के लिए ये personal loan रखा गया है। इसके अलावा यहाँ ये personal loan पेंशनर्स को मिलने वाला है, personal loan scheme for pensioners यानी कि ऊपर से 1 2 3 4 चौथे नंबर का जो स्कीम है PNB personal loan for pensioners वाला, ये personal loan जो है वो पेंशनर्स को मिलेगा, यानी कि अगर आप पेंशन लेते हो ना तब ये personal loan आपको मिलेगा। इसके अलावा कई तरह का कैटेगरी है जो कि आप यहाँ देख सकते हो। इसमें हम लोगों को क्या करना है जी कि जनरल पब्लिक वाला जो है ये कैटेगरी हम लोगों को सेलेक्ट करना है। अब देखो इसके डिटेल को हम लोग सबसे पहले जानते हैं Eligibility क्राइटेरिया को। तो इसका Eligibility क्राइटेरिया देखो क्या कहता है कि कोई भी व्यक्ति जो यहां से personal loan लेने आता है, PNB personal loan लेता है, वो कंफर्म एम्प्लॉय होने चाहिए। वो चाहे तो एम्प्लॉय किसी भी permanent government, central, state government, PSU, किसी भी तरह के एम्प्लॉय हो सकते हैं, प्राइवेट रेपुटेटेड कंपनीज के, हॉस्पिटल्स के, स्कूल्स के, किसी भी तरह के एम्प्लॉय हो सकते हैं, बशर्ते उनका सैलरी अकाउंट होना चाहिए और उनका सैलरी अकाउंट जो है ना, उस सैलरी अकाउंट में कम से कम नेट मंथली इनकम 15,000 या उससे ज्यादा होना चाहिए। ओके, तब ये loan के लिए आप एलिजिबल हो सकते हो। लेकिन इसके अलावा आप जो भी जॉब कर रहे हो, जिस तरह के आप एम्प्लॉय हो, उसमें आपका एक्सपीरियंस कम से कम 2 सालों का होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा अगर आप प्राइवेट रेपुटेटेड कंपनीज के हो तो हो सके उसका एक्सपीरियंस आपसे ज्यादा खोजेगा, लेकिन कम से कम एक्सपीरियंस 2 सालों का होना चाहिए। ओके जी। और आपका मिनिमम एज 21 ईयर से लेकर मैक्सिमम एज 60 इयर्स तक हो सकता है, यानी कि 21 ईयर से लेकर के loan मिलना स्टार्ट हो जाएगा, अंठावनवें संतावनवें साल तक loan आप ले सकते हो। लेकिन अगर आप सोचोगे कि अंठावनवें साल loan लूं और टेन्योर ज्यादा रखूं यानी कि 60 साल से ज्यादा, तो ऐसा संभव नहीं है। 60 साल तक आपको सारे पैसों का रीपेमेंट कर देना है एनी how, तब ये loan के लिए आप जाओ, ठीक है। इसके अलावा कई सारे लोगों का मन में सवाल आता है कि यहां से सेल्फ एम्प्लॉयड को personal loan नहीं मिलेगा क्या? देखो सेल्फ एम्प्लॉयड को भी personal loan मिलेगा, लेकिन ये कैटेगरी जो है ना, ये कैटेगरी पर्सनली जो है वो सैलरीड पर्सनल लोगों के लिए है। सेल्फ एम्प्लॉयड का भी अलग कैटेगरी रखा गया है।
अब जैसे कि आप, मैंने आपको कैटेगरी वाइज बताया ना, यहाँ एलआईसी एम्प्लॉय के लिए या पेंशनर्स के लिए या और भी कई सारे लोगों के लिए अलग अलग कैटेगरी रखा गया है। ठीक उसी प्रकार ये भी कैटेगरी ये जो है वो केवल सैलरीड पर्सन के लिए है और कुछ चेंजों के साथ ठीक इसी प्रकार का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सेल्फ एम्प्लॉयड को भी फॉलो करना होगा, तो pnb personal loan जो है सेल्फ एम्प्लॉयड को भी मिलेगा। ऐसा नहीं है कि सेल्फ एम्प्लॉयड को नहीं मिलेगा, बस ये कैटेगरी जो है ये सैलरीड पर्सन के लिए है। ओके, देखो हम लोग कंडीशन हम लोगों ने समझ लिया, ठीक है। अब हम लोग जाते हैं कि pnb personal loan online apply कैसे करना है। देखो pnb personal loan apply करने के लिए ना सबसे पहले आपको यहां चले आना है। ये पंजाब नेशनल बैंक का नेट बैंकिंग है, यहां हमें होम पेज पे चले आना है, ठीक है। होम पेज पे आने के बाद ना यहां देखो ऑनलाइन सर्विस पे आप क्लिक करोगे ना तो आपको यहां कई सारा loan का ऑप्शन मिल जाएगा। आपको एमएसएमई loan चाहिए, आपको प्री अप्रूव्ड बिजनेस loan चाहिए, प्री अप्रूव्ड personal loan चाहिए, इंस्टेंट personal loan चाहिए, loan इन 59 मिनट्स वाला चाहिए यानी स्पॉन्सर वाला loan चाहिए, या फिर कई सारा देखो loan का यहाँ ऑप्शन मिल जाएगा, एग्रीकल्चर loan का और एजुकेशन loan का कई सारा ऑप्शन मिल जाएगा। इसका तो अभी मोबाइल बैंकिंग ऐप पे रिकॉर्डिंग, स्क्रीन रिकॉर्डिंग शो नहीं करता है। मैं आपको ऐसे मैं वहां भी आपको दिखा देता हूं। अगर आपका पीएनबी में अकाउंट है तो पीएनबी से personal loan के लिए आप अगर मोबाइल बैंकिंग से प्री अप्रूव्ड ऑफर चेक करोगे ना तो शायद 85% तक चांस है कि आप अप्रूव्ड हो जाओगे personal loan के लिए पीएनबी से, अगर आपका ट्रांजेक्शन अच्छा रहता है तो। ऐसे यहीं से हम लोग प्रोसेस चेक कर लेते हैं। इसका प्रोसेस क्या क्या है जी। इसका प्रोसेस देखो बस तीन स्टेप का है, तीन डिटेल फिल करना है, तीन तरह का डिटेल, उसके बाद आपका loan फॉर्म जो है वो अप्लाई हो जाएगा। फिर यहां से देखो कई सारा ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा, retail loan, MSME loan, agriculture loan और ट्रैक your loan, यानी अगर आपने अभी loan अपना अप्लाई कर दिया अभी तक अकाउंट में नहीं आया तो ट्रैक कर सकते हो। कई तरह का ऑप्शन है। हमें क्या करना है, रिटेल, रिटेल loan पे जाना है, ठीक है। लेकिन रिटेल loan पे जाने के अलावा एक चीज मैं आपको और बता देता हूं, अगर आपको और इंस्टेंट personal loan चाहिए यानी 5 लाख तक का loan आपको इंस्टेंटली एक घंटे के अंदर अंदर चाहिए ना, तो ये भी प्रोसेस आप यहां से देख लो। ऐसे तो ये वर्किंग 2 से 3 दिन का समय ले सकता है ये वाला जो प्रोसेस है, लेकिन अगर आपको इंस्टेंट personal loan चाहिए तो आप यहां से loan ले सकते हो भाई। ये प्रोसेस है उसका personal loan का। अगर आपको 59 मिनट्स यानी एक घंटे के अंदर अंदर कंफर्म loan चाहिए तो उसका ये प्रोसेस है। लेकिन हम लोग अभी ये वाला प्रोसेस देखेंगे, सैलरीड पर्सन का जो personal loan है हम लोग ये प्रोसेस देखेंगे, ठीक है, जिसमें कि वर्किंग 2 दिन का समय लग सकता है। लेकिन हाँ, अगर आपको इंस्टेंट loan चाहिए तो इस प्रोसेस को आप फॉलो कर सकते हो, जिसमें कि आपको यहां आना है personal loan to salaried customer without maintain their account with us, ठीक है। इस loan को क्लिक करना है और यहां आपको चले आना है। ओके जी, यहां से आपका ये प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। यहां सबसे पहले आपको मोबाइल नंबर एंटर करना है, उसके बाद इस बॉक्स को टिक करते हुए प्रोसीड को क्लिक कर देना है। फिर 3 स्टेप के अंदर अंदर आपका loan अप्लाई हो जाएगा।
इसके अलावा हम लोग यहाँ आते हैं, यहाँ हमें personal loan के ऑप्शन को क्लिक करना है। इस ऑप्शन को क्लिक करने के बाद यहाँ से हमारा डिटेल फिलअप स्टार्ट हो जाता है। अब यहाँ हम लोगों को अपना डिटेल फिल करना है, जिसमें सबसे पहले अगर आप पीएनबी बैंक के एग्जिस्टिंग कस्टमर हो तब आपको यहाँ देखो यस कर देना है, ठीक है। और यस करने के बाद अपना एग्जिस्टिंग आईडी लिखना है। लेकिन अगर आप कस्टमर नहीं हो पीएनबी बैंक के तब आपको नो ही करने रहने देना है, नो पे क्लिक कर दोगे, ठीक है। उसके नीचे आपको loan का पर्पस सेलेक्ट करना है कि आपका loan लेने का पर्पस क्या है, ठीक है जी। इसके नीचे आपको loan अमाउंट लिखना होगा कि आप कितने अमाउंट का loan लेना चाहते हो। उसके बाद आपको अपना जेंडर सेलेक्ट करना होगा, फिर मैरिटियल स्टेटस सेलेक्ट करना होगा कि आप मैरिड हो या अनमैरिड हो। फिर आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना होगा, आपका जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उसे आप यहाँ एंटर करोगे। उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर वेरीफाई कर लेना है, एक ओटीपी जाएगा आपके नंबर पे, उसे वेरीफाई कर लेना है। ईमेल आईडी भी फिल करके उसे भी वेरीफाई कर लेना है। उसके बाद आपको अपना नेम एंटर करना है, फिर डेट ऑफ बर्थ एंटर करना है, फिर रेसिडेंशियल स्टेटस सेलेक्ट करना है कि आप जहां अभी रह रहे हो, ठीक है, आप अभी जहां रह रहे हो वो आप रेंट पे रह रहे हो या फिर मालिकाना हक है आपका, वो सारा सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद इस बॉक्स को टिक कर देना है जी। फिर पैन नंबर एंटर करना है। उसके नीचे जब आप आओगे ना तब आपको परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस दोनों फिल करना होगा। अगर आपका परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस यानी कि करंट एड्रेस दोनों अगर सेम है तब एक एड्रेस को फिल करके फिर अपना दूसरे एड्रेस में सेम एज परमानेंट एड्रेस आप कर सकते हो, ठीक है, ओके। उसमें तो कोई गड़बड़ी नहीं होना चाहिए। उसके नीचे अगर आप एड्रेस फिल फिल कर दोगे तो फिर अब आपको आ जाना है यहाँ प्रेफर्ड ब्रांच डिटेल में। कहने का मतलब कि अभी आप जहां वर्क कर रहे हो उसका पूरा डिटेल और एड्रेस आपको फिल करना होगा। और फिर इन सभी को फिल करने के बाद जब आप अपने नंबर को वेरीफाई कर लोगे, मेल को वेरीफाई कर लोगे, तब आपको क्या करना है भैया, यहाँ सीधे सीधे प्रोसीड को क्लिक कर देना है। उसके बाद आप लोग कितने कितने अमाउंट के लिए एलिजिबल होते हो वो सामने शो कर जाएगा। ध्यान रहे ये आपके इनकम और आपके सिबिल को देखते हुए जनरेट होता है, ठीक है। आप कितना loan अमाउंट लेना चाहते हो और बैंक आपको कितना loan अमाउंट प्रोवाइड करना चाहती है, ठीक है जी। आपको यहाँ loan अमाउंट दिखाया जाएगा। अगर आप इससे कम loan अमाउंट लेना चाहते हो तो फिर आप कम कर सकते हो, लेकिन मैक्सिमम से मैक्सिमम आपको इतना loan अमाउंट मिल सकता है जितने loan अमाउंट आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, ठीक है। अगर आप मान लीजिए कम loan अमाउंट लेना चाहते हो तो फिर कम को सेलेक्ट कर दोगे और प्रोसेस जब आगे बढ़ाओगे तब आपको पूरा loan अमाउंट, टेन्योर, आपका कितना इंटरेस्ट है वो सारा सब कुछ शो कर जाएगा। इसके बाद अगर यहां से प्रोसेस आगे बढ़ाना चाहते हो तो फिर कंफर्म करना है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में एक ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पे जाएगा, रजिस्टर्ड नंबर पे, उस ओटीपी को यहाँ फिल करके सबमिट को क्लिक करके आगे बढ़ना है। फिर जिन लोगों का बैंक अकाउंट पीएनबी बैंक में है उन्हें तो इंस्टेंट personal loan मिल जाएगा, लेकिन जिन लोगों का बैंक अकाउंट पीएनबी बैंक में नहीं है उन्हें अब यहां से अकाउंट जोड़ना होगा। अकाउंट जोड़ने के बाद इंस्टेंटली personal loan आपके अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाएगा। ये बहुत ही आसान प्रोसेस है, बस दो से तीन स्टेप के अंदर अंदर loan आपके अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाता है। अगर आप चाहते हो, आपको जरूरत हो personal loan की, तो आप यहां से अप्लाई कर सकते हो, जिसका रेट ऑफ इंटरेस्ट भी मिनिमम से मिनिमम चार्ज किया जाएगा। इन प्रोसेस के बाद अब अगर pnb personal loan के Features की बात करें तो सबसे पहले बैंक का कहना है ना कि जो भी व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति अगर एलिजिबल होकर के pnb personal loan लेने आता है तो हम उसे मैक्सिमम मैक्सिमम उनके इनकम का 24 टाइम्स personal loan दे सकते हैं। आपके क्षमता के अनुसार ऐसे 20 लाख तक का loan रखा गया है कि आप कितना रीपेमेंट कर सकते हो, उस हिसाब से मैक्सिमम से मैक्सिमम loan प्रोवाइड किया जाएगा, जिसका कि रीपेमेंट टेन्योर ज्यादा से ज्यादा बहत्तर महीनों तक का मिलेगा। कहने का मतलब कि 12 महीनों से लेकर के बहत्तर महीनों के बीच का किसी भी समय चुनकर आप पूरे loan अमाउंट का और इंटरेस्ट का रीपेमेंट कर सकते हो। ठीक है, यहाँ ओवरड्राफ्ट की फैसिलिटी आपको मिल जाती है। ओवरड्राफ्ट से कहने का मतलब क्या हुआ कि जितने का loan अमाउंट का आपको जरूरत है, मान लीजिए आप पांच लाख के loan अमाउंट लेते हो पीएनबी बैंक से, लेकिन अगर अभी आपको जरूरत है दो लाख रुपए का, तीन लाख आप उसी loan वाले अकाउंट में रहने दो, जितना आप निकालोगे उसी पे इंटरेस्ट लगेगा और बाकी के अकाउंट में रखे हुए पैसों पे इंटरेस्ट नहीं लगेगा, उस दो लाख पे ही लगेगा। ओवरड्राफ्ट का मतलब ये होता है। तो यहाँ ओवरड्राफ्ट की फैसिलिटी मिल जाती है। इसके अलावा अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात करें तो रेट ऑफ इंटरेस्ट इसका आप यहाँ स्क्रीन पे भी देख सकते हो, 12.40% से रेट ऑफ इंटरेस्ट स्टार्ट हो जाता है, लेकिन 12.40% सभी लोगों के लिए नहीं है। इसका मैक्सिमम रेट ऑफ इंटरेस्ट 16-17% तक भी जा सकता है। ठीक है, जो कि आप यहाँ देखो स्क्रीन पे भी देख सकते हो, डिफेंस पर्सन के लिए इतना रेट ऑफ इंटरेस्ट चार्ज किया जाएगा। और भी यहाँ जितने अलग अलग प्रकार के सर्विसेज हैं उनके लिए अलग अलग रेट ऑफ इंटरेस्ट रखा गया है। डिफेंस पर्सन को थोड़ा सा छूट मिलता है। इसके अलावा 12.4%, देखो इन सभी कैटेगरी के लिए 12.7 से 13.7 से 14.7, इन सारे लोगों को इतना इतना परसेंटेज का रेट ऑफ इंटरेस्ट लगने हैं। अगर आपका सिविल स्कोर जो है वो लेस देन 650 है तब आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट महंगा हो जाएगा भाई। ठीक है, ये तो कहने की बात नहीं, आप लोग भी जानते होंगे कि आपका इनकम और सिविल पे ही आपका loan डिपेंड करता है कि loan आपको मिलेगा या नहीं, और मिलेगा तो कितना मिलेगा, और फिर उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होगा, आपके इनकम और सिविल पे ही डिपेंड करता है। तो जैसे ही आपका सिविल स्कोर अगर 800 प्लस होगा तो सबसे कम रेट ऑफ इंटरेस्ट आपसे चार्ज किया जा सकता है। ठीक है, अगर आपका सिविल स्कोर 750 से 800 के बीच में होगा तब आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट 13.7075% का लगेगा। ठीक है जी, ये सारा रेट ऑफ इंटरेस्ट जो होगा ना वो फिक्स वाला होगा, ये कहने की जरूरत नहीं है। ठीक है, इसके अलावा आपको देखो अगर आप कॉर्पोरेट में हो, ठीक है, या अदर प्रकार के एम्प्लॉइज हो, तब आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट देखो ये होने वाला है। आप खुद स्क्रीन पे देख सकते हो, इस प्रकार का रेट ऑफ इंटरेस्ट आप लोगों से चार्ज किया जाएगा। आप हो सके तो स्क्रीन पे भी देख लो या स्क्रीनशॉट ले लो। ठीक है, स्क्रीनशॉट आप ले लो, अच्छे से देख लेना। इसके अलावा अगर कोई विमेन यहाँ से personal loan लेने आते हैं तो पीएनबी कहता है कि हम उन्हें एक्स्ट्रा कंसेशन देंगे, 0.5% तक का एक्स्ट्रा कंसेशन दिया जाएगा। इसके अलावा ना तो यहाँ सिक्योरिटी और ना ही गारंटर का डिमांड बैंक आपसे करेगा। ठीक है, अब हम लोग एक बार Charges को भी देख लेते हैं। रेट ऑफ इंटरेस्ट तो मैंने आपको बता दिया, मैक्सिमम 17 टू 18% तक जा सकता है। ठीक है, 12% से स्टार्ट होकर मैक्सिमम 17-18% तक जा सकता है। कितना भी खराब आपका सिविल इनकम होगा, अगर एक बार आप एलिजिबल हो गए तो मैक्सिमम 17-18% तक का तक परसेंटेज पे loan आपको मिल जाएगा, ठीक है। अब हम लोग एक्स्ट्रा चार्जेस की बात करते हैं, जैसे कि मान लीजिए प्रोसेसिंग फीस है जो कि loan लेने के दौरान ही आपसे चार्ज कर लिया जाएगा। तो प्रोसेसिंग फी भैया ये देखो, ये हाउसिंग loan का प्रोसेसिंग फी है इस तरह से। और हम लोग नीचे आएंगे तो यहाँ देखो देखने को मिल जाएगा कि personal loan पे कितना प्रोसेसिंग फीस रखा गया है। देखो आप यहाँ देख सकते हो कि मैक्सिमम प्रोसेसिंग फीस क्या है, अप टू वन परसेंट तक का। हालांकि ये प्रोसेसिंग फी डिफेंस पर्सन के लिए नील है, यानी कि बिल्कुल जीरो है। डिफेंस पर्सन कोई भी आएंगे पीएनबी से personal loan लेने के लिए तो उन्हें प्रोसेसिंग फीस नहीं देना होगा और फिर रेट ऑफ इंटरेस्ट उनका कम भी चार्ज किया जाएगा। यानी डिफेंस पर्सन के लिए बहुत ही अच्छा स्कीम है पीएनबी के तरफ से, ठीक है। ऐसे आपका प्रोसेसिंग फी क्या होगा, यानी नॉर्मल सभी लोगों के लिए वन परसेंट तक का प्रोसेसिंग फीस रखा गया है, ठीक है। डॉक्यूमेंटेशन चार्ज भी आप यहाँ देख सकते हो, दो लाख तक का डॉक्यूमेंटेशन चार्ज होगा दो सौ सत्तर रुपए, और दो लाख से ऊपर वाले लोगों के लिए चार सौ पचास रुपए का डॉक्यूमेंटेशन चार्ज होगा, जो कि डिफेंस पर्सन के लिए नील है, यानी कि बिल्कुल जीरो है। इसके अलावा अगर पेंशनर्स हैं वो personal loan लेने आते हैं तो उनका भी प्रोसेसिंग फीस देखो यहाँ नील है, लेकिन उन्हें डॉक्यूमेंटेशन चार्ज जो है वो देना होगा, ठीक है। इसके अलावा और जो भी चार्जेस है वो या तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नोट कर दूंगा या फिर आप यहां से पढ़ सकते हो। अब हम लोग कैलकुलेटर पे चलते हैं और कैलकुलेटर से समझेंगे कि अगर हम यहां से loan लेते हैं यानी पीएनबी से personal loan लेते हैं तो हमारा ईएमआई, मंथली ईएमआई क्या होगा। अब जैसे कि मान लिया जाए किसी बंदे ने एक लाख रुपए का loan यहां से लिया है, जिसका कि रेट ऑफ इंटरेस्ट हम रख देते हैं थर्टीन परसेंट का, थर्टीन परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट हम रख देते हैं और टेन्योर रख देंगे भाई ट्वेल्व मंथ्स का। ट्वेल्व मंथ्स का टेन्योर है, थर्टीन परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट है और एक लाख का personal loan है। इस हिसाब से बारह महीने तक हमें कितना भरना होगा, आठ हजार नौ सौ बत्तीस रुपए हमें भरना होगा, ठीक है। अगर हम रेट ऑफ इंटरेस्ट को थोड़ा सा बढ़ा देते हैं भाई, रेट ऑफ इंटरेस्ट थोड़ा सा बढ़ाएंगे, थर्टीन पॉइंट फाइव परसेंट करेंगे तो हमें आठ हजार नौ सौ पचपन रुपए हर महीने भरना होगा, ठीक है। इसके अलावा अगर मान लिया जाए किसी बंदे ने ढाई लाख रुपए यहां से loan लेना चाहा कि मुझे दो लाख पचास हजार रुपए पीएनबी से personal loan की जरूरत है, थर्टीन पॉइंट फाइव परसेंट का ही रेट ऑफ इंटरेस्ट रहने देते हैं और टेन्योर हम लोग बढ़ा लेते हैं ट्वेंटी फोर मंथ्स का, ट्वेंटी फोर मंथ्स का टेन्योर हम लोग कर देंगे भाई। तो अब देखो आपको कितना देना होगा, ट्वेंटी फोर मंथ्स के टेन्योर के हिसाब से आपको ग्यारह हजार नौ सौ चौवालीस रुपए हर महीने चौबीस महीनों तक बैंक में भरना है ढाई लाख रुपए का। अब ढाई लाख के हिसाब से तो हमने देख लिया। अब एक बार देखते हैं तीन तीन लाख साठ हजार का, तीन लाख साठ हजार का अमाउंट देखो अप्रोक्स जो है ना एक लाख, दो लाख, तीन लाख, चार लाख, इससे तो कई सारे कस्टमर्स जो है वो कैलकुलेट कर लेते हैं, लेकिन कुछ कुछ अदर अदर अमाउंट जो होता है ना, तीन लाख साठ हजार, तीन लाख छप्पन हजार, साढ़े सात लाख, सात लाख चौंतीस हजार, इस तरह का अमाउंट हम लोग लेकर के चलेंगे। तो तीन लाख साठ हजार लेकर के चलते हैं, ठीक है। थर्टीन पॉइंट थर्टीन परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट रहने देते हैं, क्योंकि जरूरी नहीं किसी का हो सके सिविल अच्छा होगा या सिविल खराब होगा तो रेट ऑफ इंटरेस्ट ज्यादा कम भी हो सकता है। तो इस बार हम लोग थर्टीन परसेंट का रेट रहने देते हैं और टेन्योर कर देते हैं छत्तीस महीने का। तो अब आपको कितना देना होगा जी, बारह हजार एक सौ तीस रुपए हर महीने तक, यानी छत्तीस महीने तक बैंक में आपको देना है इंटरेस्ट के साथ, ठीक है। अब अगर किसी बंदे का कहना है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो थोड़ा सा बढ़ा दो, इंटरेस्ट थोड़ा सा बढ़ा दो, तो मैं थर्टीन परसेंट ना करके फोर्टीन परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट कर देता हूं, क्योंकि थर्टीन परसेंट, ट्वेल्व परसेंट ये सब कहने की बातें है। बारह परसेंट, तेरह परसेंट से ज्यादा का ही रेट ऑफ इंटरेस्ट लगभग सारे लोगों से चार्ज किया जाता है, क्योंकि ये पॉसिबल नहीं है कि सारे लोगों का जो सिबिल है और इनकम है अच्छा ही रहे, सारे लोगों का सिबिल आठ सौ से प्लस ही रहे, ये जरूरी तो नहीं है। तो फोर्टीन परसेंट का रेट हम रहने देते हैं। इसी हिसाब से आप देखो, अगर तीन लाख साठ हजार के अमाउंट के लिए आप एलिजिबल होते हो और लेते हो, तब आपको देखो बारह हजार तीन सौ चार रुपए देना होगा अगले छत्तीस महीनों तक। अगर हम नॉर्मली कितना लेकर के चलते हैं, साढ़े छह लाख रुपए का, साढ़े छह लाख रुपए का हिसाब किताब रखते हैं, तब आपको बाईस हजार दो सौ पंद्रह रुपए देना होगा छत्तीस महीनों तक, यानी अगले छत्तीस महीनों तक आपको बाईस हजार दो सौ पंद्रह रुपए देना होगा। अगर छत्तीस महीने ना करके हम साठ महीने कर देते हैं, साठ महीने कर देते हैं, तो अब आपका जो ईएमआई है ना, ईएमआई मंथली ईएमआई, वो काफी कम जाएगा, पंद्रह हजार एक सौ चौबीस रुपए का। अगर टेन्योर और ज्यादा बढ़ाना चाहते हो, चूंकि मैक्सिमम बहत्तर महीनों तक का है, तो टेन्योर और आप बढ़ा सकते हो, मैक्सिमम बहत्तर महीनों का टेन्योर, तब आपको तेरह हजार तीन सौ चौरानवे रुपए अगले बहत्तर महीनों तक आपको देना होगा। लेकिन पता है क्या है, टेन्योर बढ़ाने में ना आपका ही लॉस है। अगर आपका क्षमता है कि जल्द से जल्द आप रीपेमेंट कर सकते हो किसी भी loan का, तो आप करो, क्योंकि आपका ही बचत होगा। ऐसे जिनके पास क्षमता नहीं है, किसी तरह से उन्होंने loan लिया है, उनके लिए ये सब नहीं है, पर जो कर सकते हैं वो करें, आपका ही बचत होगा। तो अब आप हमें कमेंट में बता सकते हो कि आपको कितने कितने अमाउंट का एग्जाम्पल डिटेल में आपको जानना है, या तो वहीं जवाब दे दिया जाएगा या फिर उस पर एक सेपरेट वीडियो बना दिया जाएगा। तो ये पूरा डिटेल था दोस्तों PNB personal loan का। हमें उम्मीद है कि आपने PNB personal loan का पूरा डिटेल अच्छे से देखा होगा, अच्छे से समझा भी होगा। अब क्योंकि अब आपने पूरा डिटेल अच्छे से देख लिया, समझ लिया, अब कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होना चाहिए कि PNB personal loan लेना है या फिर नहीं लेना है, कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट लग रहा है, क्या फिक्स रेट है या फिर फ्लोटिंग रेट है, सारा डिटेल आपने देख लिया। अगर फिर भी कोई सवाल हो या किसी तरह का प्रॉब्लम हो इस वीडियो से रिलेटेड, इस टॉपिक से रिलेटेड, तो आप हमसे कमेंट में पूछ सकते हो। चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, भाई देर किस बात की, चैनल को सब्सक्राइब करें और ये वीडियो उपयोगी लगे तो इसे लाइक भी जरूर करें।